नमस्कार सभी लोगों को, स्वागत है आप लोगों का आज की cnt act की क्लास में। हम पढ़ रहे हैं cnt act, जिसमें हमने चैप्टर नंबर सिक्स तक कंप्लीट कर लिया है। नेक्स्ट आज हम शुरू करेंगे चैप्टर नंबर सेवन से। चैप्टर नंबर सेवन में एक ही धारा दी गई है, जिस धारा का नंबर है वो है फोर्टी थ्री। फोर्टी थ्री धारा क्या कहती है कि अगर किसी ज़मीन को रेलवे के लिए, अगर छावनी बोर्ड के लिए, छावनी परिषद या डैम्स बनाने के लिए, या तटबंध यानी कि आपका चेक डैम्स बनाने के लिए, या फिर किसी अन्य जो भूमि है उसको सरकारी अधिकारी अपने उपयोग के लिए, सरकारी उपयोग के लिए अगर ज़मीन को ले लिया जाता है और जिसका जो टेन्योर है, जो टाइम दिया गया है, अगर एक साल, एक साल का समय दिया जा रहा है, अगर इस एक साल में या लिखित रूप में या मौखिक रूप में अगर ले लिया जाता है तो ये सारी ज़मीन है, इसमें टैक्स नहीं लगेगा, ये लगान मुक्त रहेगी। इसका सीधा सीधा मतलब है कि धारा तैंतालीस आपका कहता है कि ऐसी ज़मीन पर टैक्स नहीं लेगा जिसको सरकार ले लिया है। सरकार के पास ज़मीन है, जो ज़मीन बाकी लोगों के पास थी, जो अधिभोग का अधिकार था या अनधिभोग का अधिकार था, वो सारी ज़मीन अगर ले ली गई है तो उस पर जो टैक्स है वो नहीं लगाया जाएगा, क्योंकि ये सर, ज़मीन तो सरकार के पास स्वयं है, ये सरकार ही इसका इस्तेमाल कर रही है, तो फिर टैक्स में लगाने का तो कोई प्रश्न ही नहीं उठता है। और उस समय, जिस समय की बात की जा रही है, उस समय ज़मीन जो है वो ज़मींदारों के पास हुआ करती थी, सरकार उस समय ज़मीन के मालिक नहीं हुआ करते थे। जैसे एक ज़मींदार है, ज़मींदार के नीचे बहुत सारे रैयत आते थे। इस रैयत के पास मान लीजिए दो एकड़ ज़मीन होती है और इसका जो प्लॉट नंबर है वो एक सौ दस नंबर प्लॉट में इसका दो एकड़ ज़मीन है। इसी तरह रैयत नंबर टू के पास दस एकड़ ज़मीन है और इसका प्लॉट नंबर एक सौ ग्यारह है। इसी तरह बहुत सारे ऐसे प्लॉटिंग किए जा रहे थे। यहाँ पर जिसका प्लॉटिंग किया जाता है ये हो जाते हैं रैयत, और जो ज़मींदार है ये मेन आदमी है जिस जो इस, इन सभी लोगों का मालिक है, और ये रैयत अपना टैक्स इनको देते हैं। और अगर ये रैयत नीचे वालों को कुछ देते हैं, अगर पास ऑन करते हैं, तो इसके बारे में हमने और भी इसके पहले वाले जितने भी एक्ट्स हैं उसमें हमने पढ़ लिया था।
तो अब अगर आप देखिए कि अगर ये रैयत जो है ज़मींदार से हट के ये आपको सरकार को दिए गए है, दिया गया है ज़मीन, सरकार ने एक साल के लीज पर या एक साल का मौखिक या लिखित जो भी जो जिस समझौते के तहत दिया गया है उन सभी मामलों में, ऊपर दिए गए सभी मामलों में, जो कि आपका कौन कौन सा हो गया, रेलवे, छावनी बोर्ड, डैम, चेक डैम, जो सरकारी कंस्ट्रक्शंस हैं उन सभी में टैक्स नहीं लगता है। तो आपसे क्वेश्चन जब पूछा जाएगा तो आपसे इस तरह से पूछा जाएगा कि क्या किसी मौखिक निर्देश पर या मौखिक आदेश पर अगर ज़मीन को ले लिया गया है किसी सरकार के छावनी बोर्ड बनाने के लिए या रेलवे बनाने के लिए या फिर रोड बनाने के लिए, रोड भी आ जाएगा इसमें, रोड बनाने के लिए भी अगर ले लिया गया है तो क्या उस पर टैक्स देना है, क्या रैयत को उस पर टैक्स लगेगा, क्या काश्तकार को उसका टैक्स देना है? तो आंसर होगा नहीं। क्यों? क्योंकि ये रूल में लिखा गया है, एक्ट नंबर 43 में लिखा गया है कि अगर सरकारी उपक्रमों को बनाने के लिए अगर ज़मीन को ले लिया गया है तो उस पर टैक्स नहीं देना है। तो क्वेश्चन आपसे इस तरह से पूछा जाएगा, आपको सीधे सीधे एक्ट को याद नहीं रखना है बल्कि उसके प्रावधानों को याद रखना है। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं जिस जिसमें हम देखेंगे chapter number eight. Chapter number eight जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट है पूरे एग्जाम के लिए। इसमें आपका जोतों और जो भूधृतियों के पट्टे और अंतरण के बारे में लिखा गया है। पट्टे मतलब हो गया कि आपका ज़मीन का जो एग्रीमेंट किया गया, ज़मीन किस प्रकार से दी जाएगी ली जाएगी। जब आप ज़मीन बेचते हैं तो अभी जो पेपर तैयार किया जाता है उसे पट्टा कहते हैं। तो ज़मीन आप कैसे देंगे, अपने जोत को कैसे दूसरे को दिया जाता है, कैसे अंतरण किया जाता है, वो हम चैप्टर नंबर एट में देखेंगे। तो हमने धारा तैंतालीस तक देख ली थी हमने, अब अभी हमको धारा नंबर चौवालीस देखना है। तो धारा नंबर चौवालीस में ये कहता है कि प्रत्येक रैयत को अपने भूस्वामी से, भूस्वामी का स्ट्रक्चर फिर से समझा देते हैं आप लोगों को कि यहाँ पर है ज़मींदार, ज़मींदार के पास है कौन सा, खतियान, ज़मींदार के पास खतियान रहेगा। अब इस खतियान में बहुत सारे प्लॉट्स रहेंगे, आप देख सकते हैं। ये मान लीजिए एक प्लॉट है, दो प्लॉट है, तीन प्लॉट है, चार प्लॉट है। इसी तरह ये ज़मींदार, यहाँ पर जो ज़मींदार ऊपर लगाया जा रहा है, अगर ये ज़मींदार थोड़ा बड़ा रहा तो इसके पास पचास प्लॉट हो सकते हैं, उसी तरह किसी के पास सौ प्लॉट्स हो सकते हैं। जितना बड़ा ज़मींदार उतना ज़्यादा प्लॉट्स उसके नीचे, और उसके नीचे जो रैयत हैं ये रैयत इन ज़मीन को होल्ड करते हैं। जैसे यहाँ पर रैयत नंबर वन, ये रैयत नंबर टू हो गए, ये रैयत नंबर थ्री, रैयत नंबर फोर। हो सकता है रैयत नंबर एक के पास ये चारों हो, ये तो डिपेंड करता है कि उनके पास कितनी ज़मीन है। तो ज़मींदार ऊपर हो गया, जो भूस्वामी है उसके नीचे रैयत हो जाते हैं। इतना तो आप समझ गए होंगे, रैयत वन, रैयत टू, रैयत थ्री। तो ये हो गया ज़मींदार। अब इस ज़मींदार के नीचे ये रैयत है जिसका प्लॉटिंग किया गया है, इसके प्लॉट नंबर वन को, ये वाला जो इसका एरिया है इतना बड़ा, इसके एरिया को इसका जो भूस्वामी बनाया जा रहा है वो किसको बनाया जा रहा है, ज़मींदार को। और ये ज़मींदार नंबर मान के चलिए ज़मींदार ए है, इस ज़मींदार के नीचे रैयत नंबर एक, ये है ज़मींदार के नीचे रैयत आपका एक। तो ये रैयत जब इस ज़मींदार के नीचे पेपर बना के इसको लिस्ट किया जाएगा, बताया जाएगा कि आप इस ज़मींदार के अंतर्गत आते हैं। ये वाला पूरा एरिया मान के चलिए कि अगर किसी एक ज़मींदार ए के अंतर्गत आता है तो ये वाला प्लॉट भी आएगा। तो इस व्यक्ति को बताया जाएगा कि आप तो आपका जो ज़मीन है वो अब इस ज़मींदार के नीचे, इस भूस्वामी के नीचे आता है, तो ये समझ जाएगा। लेकिन इसके पास अधिकार क्या क्या रहेंगे समझने का, तो ये समझ जाएगा कि ठीक है चलिए हम इस ज़मींदार के नीचे लिस्ट हो जा रहे हैं, लेकिन इसके पास इसके क्या क्या अधिकार होंगे। तो इसके अधिकारों की जब बात की जाए तो इसको एक पट्टा मिलेगा, इसको एक पट्टा पाने का अधिकार होगा यानी पेपर। उसके बाद इसको जोत की सीमा, मतलब इसको अपना एरिया बताना होगा। ये जैसे एरिया है, इसको अपना एरिया, जैसे इसका एरिया हो गया इतना दूर, उसी तरह इसका एरिया इतना दूर हो गया, उसी तरह इसका एरिया इतना दूर हो गया। तो इसको एरिया भी आपको बताना होगा। उसके बाद लगान की किश्त, कितना लगान आपको भरना है, लगान की किश्त कितने देनी है। मान के चलिए सौ रुपये लगान देना है या हज़ार रुपये देना है, तो ये किस्त दो सौ पचास के किस्त में होगा, सौ की किस्त में देना है या दस रुपये की किस्त में देना है। तो ये चीज़ें क्लियरली मार्क्ड होनी चाहिए। ये धारा नंबर चौवालीस कहता है। तो इस पट्टे पर जो पेपर बनाया जाएगा, इस पेपर पर सारी चीज़ें पहले से लिख दी जाएंगी कि उसका उसकी सीमा कितनी दूर है, उसकी चौहद्दी जिसको कहा जाएगा। अभी की भाषा में अगर आप ज़मीन के बारे में थोड़ा बहुत भी जानते होंगे तो आपको पता होगा कि कहा जाता है कि चौहद्दी कितना है। चौहद्दी मतलब उसका लेंथ और ब्रेथ।
इसका लेंथ और ब्रेथ कितना हो जाएगा। तो मान लीजिए ये ज़मींदार है, भूस्वामी जो है, उसके नीचे रैयत नंबर वन, इसके पास एक प्लॉट है जिसका नंबर है 110। 110 प्लॉट की चौहद्दी बताया जा रहा है 500 फीट लंबा और 600 फीट चौड़ा। तो ये इसका चौहद्दी है और ये जो पेपर इसको मिलेगा रैयत को, रैयत नंबर एक को, वो इसमें ये चीज़ लिखा हुआ रहेगा। यही धारा नंबर 44 कहता है। तो धारा नंबर 44 क्या कहता है कि जो आपका भूस्वामी से जो रैयत उसके नीचे बनाए जाएंगे उसको एक पेपर दिया जाएगा, उस पेपर में कितना दूर तक उसको अपना उसकी जो सीमा है वो दी जाएगी, लगान कितना भरना है वो दिया जाएगा और लगान किसी वस्तु के रूप में दी जानी है। मान के चलिए कि धान अगर कर रहे हैं, धान की खेती, तो अगर धान के रूप में दे रहे हैं तो कितना धान देंगे, 100 क्विंटल देंगे या 10 क्विंटल में आपका टैक्स वसूल हो जाएगा। तो इस तरह से ये चीज़ें लिखी गई हैं। आपको टैक्स देना है तो आप किस रूप में दे रहे हैं, धान के रूप में दे रहे हैं, फल के रूप में दे रहे हैं, सब्जी के रूप में दे रहे हैं, ये आपके ऊपर है, या पैसे के रूप में दे रहे हैं। तो जो भी चीज़ दे रहे हैं वो पट्टे पर लिखा जाएगा। उसके बाद आप देखेंगे धारा 45। धारा जो 45 है वो ये कहती है कि जब रैयत को, रैयत और इधर है भूस्वामी, इन दोनों के बीच में जो एग्रीमेंट होगा वो काउंटर होगा। मतलब ये ये इससे भी एग्रीमेंट करेगा और ये इससे भी एग्रीमेंट करेगा। तो जो पेपर होगा वो दोनों तरफ फ्लो करेगा। नियम इसके लिए भी लागू होगा, नियम इसके लिए भी लागू होगा। यही लिखा गया है धारा नंबर 45 में। धारा नंबर जो 46 है वही cnt act की आप जान कह सकते हैं, वही उसी के आधार पे अभी के स्वरूप में हम लोग cnt act को जानते हैं। तो धारा नंबर 46 में मान लेते हैं ये एक आदमी है, इसको समझिए, ये एक आदमी है, इसके पास एक ये ज़मीन है, ज़मीन का टुकड़ा है। अब ये ज़मीन है एक एकड़, या आप मान के चलिए दस डिसमिल। यहाँ पर आप जो भी मानक से आप कंफर्टेबल हैं उसको इमेजिन कर सकते हैं। मान लीजिए इसके एक एरिया को इस आदमी ने, ये रैयत है, इस रैयत ने इतने को बंधक रख दिया, भुगतबंद बंधक। अब इस पे जितना भी ये खेती करता है, आप जानते हैं मैंने बताया कि इस पे जो है भूस्वामी वो टैक्स नहीं ले पाता है, सॉरी, या भूस्वामी को जितना भी इसमें से प्रोड्यूस होगा वो सारा भूस्वामी ले लेगा। और ये आदमी जो है अपने सारे फायदे सारे फायदे छोड़कर सारे फायदे को ट्रांसफ़र कर देता है भूस्वामी को। या फिर अगर इस आदमी को लगता है कि इतना सा जो एरिया है, ये वाला जो एरिया है, इस एरिया को हम बेच दें या इस पर एग्रीमेंट कर लें, इतना एरिया पे एक बिल्डिंग बनवा लें, एग्रीमेंट कर लें, तो ये सारी चीज़ें हैं। अगर ये ज़मीन है इसके पास तो ये सारी चीज़ें उसके दिमाग में आएंगी ही कि इतना दूर पे दूसरे को खेती करा लेते हैं, इतना दूर पर एग्रीमेंट करके दे देते हैं ये वाला एरिया को, यहाँ पे कुछ और फैक्ट्री डलवा लेते हैं। तो इस तरह की चीज़ें उसके दिमाग में आएंगी, क्योंकि ज़मीन जिसके पास है उसके पास वो अपने हिसाब से काम करवाने के बारे में सोचता है। लेकिन अब यहाँ पर प्रावधान किए गए 46 के क को ऐसे समझिए, यहाँ तो आप इसको समझ गए कि एक ज़मीन है और एक आदमी है जो रैयत है। अब ये रैयत के अधिकार हैं इस ज़मीन के ऊपर, लेकिन ये क्या कर रहा है, कभी लीज में दे रहा है, कोई एग्रीमेंट करना चाहता है इस एरिया पे, इस एरिया को बंधक रख दिया है उसने, इस एरिया पे खेती कर रहा है। लेकिन ये चीज़ें वो कब कर पाएगा कब नहीं कर पाएगा, यही चीज़ आपका धारा नंबर 46 में लिखी गई है। अब मान के चलिए अंतरण को समझिए। अंतरण मतलब इस ज़मीन को अगर वो बेचना चाहता है, इतना एरिया वो चाह रहा है कि बेच देंगे ये आदमी, लेकिन अगर ये बेचना चाहता है और यहाँ पे जब cnt act लागू किया गया तो कुछ जातियों को अनुसूचित जाति जनजाति में लिस्ट किया गया, इनमें इसको लिस्ट किया गया एस सीज एंड एस टीज। और इसके बाद क्या है कि जो रैयत हैं वो अनुसूचित जाति के अगर सदस्य हैं तब क्या होगा, ये एक डिस्ट्रिक्ट है, ये मान के चलिए ये थाना है, थाना का एरिया है, ठीक से इसको क्लियर समझते हैं। मान लेते हैं ये झारखंड का मैप है, झारखंड के मैप से यहाँ पर से एक डिस्ट्रिक्ट उठाते हैं और ये एक डिस्ट्रिक्ट का यहाँ पर इमेजिनेशन करते हैं कि यहाँ पे एक डिस्ट्रिक्ट है। डिस्ट्रिक्ट का इतना सा एरिया थाना का एरिया है। थाना आप सुने होंगे कि आपको बहुत सारे थाने दिखाई देते हैं। अब ये जो थाना का एरिया है इसका एक एरिया फिक्स है कि इतना बड़ा एरिया थाना का एरिया है। अब यहाँ पे बहुत सारे लोग रहते हैं। अब मान के चलिए यहीं पर रहता है सुरेश नाम का व्यक्ति जो एससी एंड एसटी जाति के अंतर्गत आता है, एससी होगा या एसटी होगा। अब ये सुरेश यहाँ पे रहता है, इसके पास है ज़मीन। अब ये चाहता है कि इस ज़मीन को हम बेच दें। अब ज़मीन को इसको बेचना है। अब ज़मीन इसके पास है 2 एकड़।
अब जब ये बेचने जाएगा तो ये बाध्यता है कि इस थाना के अंतर्गत ही आने वाला कोई व्यक्ति, मान लीजिए यहीं पर है रमेश, यहाँ पर रहता है रमेश, अब रमेश को ही ये ज़मीन खरीदनी है और ये थाना के अंतर्गत ही आता है, तो तभी ये रमेश सुरेश से इस ज़मीन को खरीद पाएगा, तभी ये रमेश सुरेश की ज़मीन को बंधक ले पाएगा, तभी ये सुरेश विक्रय, दान अथवा विनिमय कर पाएगा। मतलब आप समझे, थान एक जगह रहने वाला व्यक्ति ही, जैसे ये थाना है, मान लीजिए कि आप रांची थाना, रांची थाना अंतर्गत हैं, रांची आप जानते हैं झारखंड का कैपिटल है, रांची अंतर्गत रांची थाना, या फिर आप ऐसे समझिए कि अरगोड़ा थाना, अरगोड़ा थाना का नाम सुने होंगे आप, रांची के रांची डिस्ट्रिक्ट के अंतर्गत अरगोड़ा थाना है। अरगोड़ा थाना का एक एरिया डिफाइंड है। अब इसी डिफाइंड एरिया में ही अगर दो आदमी रहते हैं, जिसमें कि पहले का नाम है ए, दूसरे का नाम है बी, अब ए को ये ज़मीन या उसको ट्रांसफ़र कर देना है, या उसको बेचनी है, या उसको क्या करना है, दान कर देना है, या विनिमय करना है, अदल बदल के कि हम तुमको ये दे रहे हैं, तुम हमको ये दे दो। तो ये चीज़ें तभी कर पाएगा जब वो एक ही थाना के अंतर्गत रहने वाला व्यक्ति होगा। अगर वो थाना चेंज हो गया, अगर एक अरगोड़ा थाना में रहता है, दूसरा पिस्का थाना में रहता है, तो ऐसा नहीं कर पाएगा। ये बाध्यता है एक्ट के 46 के क में। मतलब अगर आपके अपनी ज़मीन को अलग-अलग विधि से ट्रांसफ़र करना है, लीज पे देना है, आपको दान करना है, आपको खरीदना है, बेचना है, सेल करना है, जो भी करना है, ये आपको एक थाना के अंतर्गत ही रहना पड़ेगा। अगर आप एक ही जगह थाना में नहीं रहते हैं, एक ही एरिया में नहीं रहते हैं, तो आप ऐसा नहीं कर पाएंगे। भले ही आप एस सीज एंड एस टीज जाति के हों, आप कहीं और के होंगे तो भी आपको ये चीज़ नहीं कर पाइएगा। इसके बाद ख नंबर कहता है कि यदि अधिभोगी रैयत अनुसूचित जाति या पिछड़े वर्ग का सदस्य हो तो उपायुक्त की अनुमति से अपने जोत या उसे किसी भाग को विक्रय, विनिमय, दान, वसीयत या पट्टे द्वारा किसी व्यक्ति को अंतरित कर सकेगा जो यथास्थिति अनुसूचित जाति या पिछड़े वर्ग का सदस्य हो और उसी जिले का निवासी हो। अगर डीसी परमिशन दे देते हैं, यहाँ अगर डीसी परमिशन दे दिए कि नहीं ठीक है आपको ये परमिशन है, आप चाहें तो अनुसूचित जाति या जनजाति जो भी है, S C, S Cs by S Ts से एस सीज बाई एस टीज को ही ज़मीन ट्रांसफ़र होगा, लेकिन इसके लिए परमिशन किसका लगेगा, डीसी का परमिशन लगेगा। अगर डीसी साहब परमिशन देते हैं तभी ऐसा हो पाएगा, तभी विक्रय होगा यानी बेचा जा पाएगा, या फिर बार्टर सिस्टम से आदान प्रदान करिए, दान कीजिए, वसीयत में दीजिए, वसीयत से ट्रांसफ़र कीजिए, या फिर पट्टे पर है, पट्टे मतलब बेचिए।
तो ये सब चीज़ें डीसी के परमिशन से ही आपको करनी है। अगर आप एक ही थाना में हैं तो अब तो कोई दिक्कत नहीं है, तब आराम से आप वहाँ से कर सकते हैं, उसी स्थानीय थाना में है। लेकिन आप एक डिस्ट्रिक्ट के व्यक्ति हैं और एक ही थाना पे नहीं रहते हैं, उस डिस्ट्रिक्ट में रहते हैं, एक ही जगह पे रहते हैं, लेकिन वो थाना का एरिया से बाहर रहते हैं, तो वहाँ पर डीसी का परमिशन से आप ऐसा आदान प्रदान हो सकता है। इसके बाद आपका आता है जो एक्ट नंबर ग। इसमें कहता है कि यदि कोई अधिभोगी रैयत अपनी जोत या उसके किसी भाग का अंतरण, बिक्री, वसीयत, दान के द्वारा किसी कोऑपरेटिव सोसाइटी को, बैंक को, केंद्र सरकार को, राज्य सरकार को, किसी को भी दे देता है तो वो दे सकता है। मतलब ये आदमी अगर है, इसको मन कर रहा है कि हम बैंक को दे दें या कोऑपरेटिव सोसाइटी को दे दें या किसी को भी दे दे जो सरकार का हो, जैसे कि आपका सेंट्रल गवर्नमेंट को दे दे या स्टेट गवर्नमेंट को दे दे, तो ये चाहे तो उसको दे सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। मतलब अगर बेचना है तो थाना के अंतर्गत होना चाहिए, अगर डिस्ट्रिक्ट के अंतर्गत है, उस एरिया में है डिस्ट्रिक्ट से, तो उपायुक्त की अनुमति से आप ऐसा कर सकते हैं। उसके बाद तीसरा कहता है कि अगर आप किसी सर, आप सरकार को ही अगर देना चाहते हैं, बैंक को, कोऑपरेटिव सोसाइटी को, सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट को, तो आप दे दीजिए, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। और घ नंबर कहता है कि अगर आप जनरल में आते हैं, सामान्य जाति के हैं, तो आपके लिए ये सारी बाध्यता नहीं है, आप किसी भी प्रकार को किसी भी प्रकार से बिक्री कर सकते हैं, जो अभी भी आप देखते हैं प्रभावी आपको दिखाई देगा। मतलब अगर आपको एस सी एस टी की ज़मीन एस सी एस टी को लेनी है तो थाना के अंतर्गत होनी चाहिए। दूसरा कि अगर आप डिस्ट्रिक्ट के एरिया में है, थाना में नहीं है, मान लीजिए यहाँ है यहाँ है, ये दोनों अलग अलग थाना पड़ता है, तो आपको डीसी का परमिशन चाहिए। अगर ये रैयत चाहते हैं कि नहीं हम bank, cooperative society, central government, school खोलने के लिए दे दें, हॉस्पिटल खोलने के लिए ज़मीन दे दें, तो ये दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और अगर सामान्य जाति के हैं तो उसके लिए कोई बाध्यता नहीं है, वो बिक्री कहीं भी कर सकते हैं, थाना की बाध्यता नहीं है, डिस्ट्रिक्ट की बाध्यता नहीं है, किसी भी चीज़ की बाध्यता नहीं है। इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं एक्ट नंबर 47। एक्ट नंबर 47 क्या कहता है? एक्ट नंबर 47 न्यायालय के आदेश के के बारे में बात करता है, जिसमें कि रैयती अधिकार के विक्रय पर प्रतिबंध कैसे लगाया जा सकता है। न्यायालय, कोई भी न्यायालय अगर बैठता है तो वह किसी न्यायालय के धारा किसी रैयत को उसकी जोत या उसके किसी भाग में अधिकार के विक्रय के लिए ना तो आदेश पारित करेगा ना ही डिक्री। मतलब ये आदमी है, आदमी तो आप जान रहे हैं, इतना अच्छा आदमी है। देखिए अब इसका ये ज़मीन है, अब कोई कोर्ट बैठ जाएगा और बोल देगा कि बाबू तुम्हारा इतना हम ज़मीन बेच दो तुम, और ये नियम बना ही दिया गया कि आप तुमको बेचिए देना है, तो ऐसा कोई भी कोर्ट नहीं कर पाएगा। cnt act ये बाध्य करता है कि आपको बेचने के लिए कोई बाध्य नहीं कर सकता है, कोर्ट ऐसा कोई आदेश पारित ही नहीं कर सकता है। समझ गया? तो यहाँ पर न्यायालय के बारे में भी ये लगाया गया है, न्यायालय को भी ऐसा बाध्य कर दिया गया है कि वो भी चाह कर भी किसी रैयत का की ज़मीन को बेचने के लिए उसको बाध्य नहीं कर सकते हैं, ना ही कोई नियम न्यायालय में पारित किया जा सकता है। इसके बाद नेक्स्ट हम देखते हैं एक्ट नंबर 48, भूइहारी भूधृति के अंतरण पर प्रतिबंध लगाया गया है। इसमें कहा गया है भूइहर, भूइहर आपको याद होगा, भूइहर कौन थे? एक तरह से समझिए भूइहर मतलब जमींदार जो हुआ करते थे, जिनके अंदर में जो मानकी थे, मानकी के ही नीचे बहुत सारे गांव हुआ करते थे, यही मानकी को बाद में भूइहर के रूप में तब्दील कर दिया गया। तो अगर जो भूइहरी कुटुंब का कोई भी सदस्य, भूइहरी का जिसके परिवार में भूइहरी चल रही है, मतलब उसके परिवार का कोई भी सदस्य, cnt act आपका 1869 में आया था, cnt अधिनियम 1869। अब इसमें जो भी भूइहरी व्यक्ति थे वो क्या नहीं कर सकते हैं, अगर इसमें उसका नाम दर्ज हो गया था तो वो अपना किसी भी जो उनके एरिया में उनका जो मार्क कर दिया गया ज़मीन, उसको इधर से उधर नहीं कर सकते हैं। इसमें 46 क ख ग शामिल नहीं है। तो भूइहरी का जो 46 क में आप देखें थाना का की बाध्यता है, 46 ख में आप देखें कि डीसी का परमिशन की बाध्यता है, और 46 के ग में क्या लिखा गया है, अगर आप किसी सरकारी उपक्रम को दे देते हैं, बैंक, स्कूल, कॉलेज, ये सबको दे देते हैं तो आप दे सकते हैं। तो 48 में ये कहा गया है कि अगर कोई भूइहरी कुटुंब का कोई भी सदस्य छोटा नागपुर अधिनियम 1869 के अंतर्गत किसी भूइहरी भूधृति का या उसके भाग का अंतर अंतरण नहीं कर सकता है, मतलब जो उसके खतियान में ज़मीन दे दिया गया था, जो उसके खतियान में चढ़ा दिया गया था ज़मीन, उसका वो अंतरण नहीं कर सकता है, किसी और को नहीं दे सकता है। एक्ट नंबर 49, 46, 47 और 48 धारा के अंतर्गत कोई भी भूइहरी खूंट का, तो खूंट मतलब आप समझिए कि उसके वंश का, खूंट मतलब हो गया वंश। तो अगर भूइहरी खूंट का व्यक्ति है, मतलब ऐसा व्यक्ति जिसके पर, पर वंशज भूइहर रहे, भूइहरी खूंट का व्यक्ति है, तो वो अपना जो जोत है, मतलब अपना जो ज़मीन है जिस पर वो खेती करता है, जो उसके कब्जे में है जो ज़मीन, उसका वो स्थानांतरण कर सकता है। मतलब अगर वो ज़मींदार है, भूइहर है, जो टैक्स वसूल करता था राजाओं के लिए, तो वो अपना ज़मीन इधर से उधर बेच सकता है, स्थानांतरित कर सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। उसके लिए कुछ बहुत ज़्यादा रिस्ट्रिक्शन नहीं लगाया गया है।
जो भी इसके पहले वाले रेस्ट्रिक्शंस की बात हमने की है तो वो रेस्ट्रिक्शंस किसके लिए थे? वो रेस्ट्रिक्शन रैयतों के लिए थे। लेकिन अगर आप भूइहरी खूंट के हैं, भूइहर हैं, जिनके नाम से ही खतियान शुरू होता है, तो आपके लिए ये चीज़ें लागू नहीं की जाएंगी। धारा 50 कहता है कि अगर डीसी चाहें तो डीसी क्या कर सकते हैं, जो धारा 46 और 47 की बात की गई है, 47 में आपका कोर्ट की बात की गई है और 46 में आपका जो ज़मीन कैसे इधर उधर देना लेना है उसके बारे में बात किया गया है। तो अगर भूस्वामी के द्वारा कोई आवेदन दिया जाता है, भूस्वामी अगर कोई आवेदन देता है डीसी को और ये कहता है कि हमको फलाना ज़मीन अर्जित कर लेना है, ले लेना है, उस ज़मीन को हम मुझे क्या करना है, अर्जन करना है, लेना है, मतलब ये रहता है मान के चलिए रांची में, और इसको मन किया कि रातू में अगर ज़मीन दिखाई दे रही है उसको हम अर्जित करना चाहते हैं, उसको लेना चाहते हैं, तो ये डीसी को आवेदन देगा और डीसी क्या कर देंगे, उसको अप्रूव कर देंगे, तो वो उस ज़मीन को ले लेगा, ले सकता है। लेकिन ऐसा कौन कर सकता है? ऐसा कर सकता है भूस्वामी। अभी के डेट में सरकार, सरकार को मन करे कि रांची का ज़मीन को ले लिए हम, तो फिर अब रातू का भी एक्वायर कर लें, तो रातू का भी वो एक्वायर कर सकता है। तो यही चीज़ उस समय ज़मींदारों को ये शक्ति दी गई थी कि वो भी ऐसा कर सकते हैं कि अगर उनको कहीं और का ज़मीन पसंद आ जाए तो वहाँ जाके वो ले सकते हैं। ये सब प्रावधान आप बहुत क्लियरली समझ के रखेंगे, बहुत यहीं से क्वेश्चन बन जाएगा कि क्या भूस्वामी को एक जगह से दूसरे जगह में ज़मीन अर्जित करने का अधिकार है, अगर अगर वो किसी अन्य जाति का हो और किसी अन्य जाति की ज़मीन को वो अधिग्रहित करना चाहता हो। तो ये आप जान, आप देखेंगे कि भूस्वामी के लिए किसी भी तरह की जाति की प्रतिबंधता नहीं लगाई गई थी। भूस्वामी कहीं पर भी ले सकते थे। और भूइहरी जो ज़मीन थी, जो भूइहर थे, भूइहर यानी कि भूइहरी को समझ लीजिए कि एक तरह से भूस्वामी हो गए थे वहाँ पर, कोई ये बाध्यता भी नहीं थी कि वो अपना ज़मीन बेचे, जहाँ मन करता है वहाँ बेच सकता है, जहाँ मन करे वहाँ स्थानांतरित कर सकता है। उसके बाद धारा नंबर इक्यावन है जो लास्ट में दिया गया है, अंतरण की सूचना के बिना भूतपूर्व स्वामी को दिए गए लगान के लिए अभिधारी भूस्वामी के हित के अंतरितों के प्रति के प्रतिदायी नहीं होगा। कहने का मतलब है कि अगर आप क्या कर दिए, जमीन को बेच दिए, जमीन को बेच दिए, ए था, ए से चला गया बी के पास। अब ए का पहले खतियानी कोई और था, मान लीजिए यहाँ पर सुरेश नाम का व्यक्ति, इनका इसका भूइहर हुआ करता था ए, लेकिन जब ये अंतरित हो गया, दूसरे को दिया गया बी में, तो ये इसका जो है भूइहर कोई और हो गया, इसका रमेश हो गया।
तो इस भूस्वामी का जितना भी देनदारी होगा वो इसके ऊपर नहीं लादा जाएगा, वो इस, इसके ऊपर रहेगा। मतलब ए को इसका पूरा लगान पहले चुका लेना होगा, तभी ये बी को अपना ज़मीन दे सकता है। मतलब भूतपूर्व स्वामी जो है, ये जो बचा हुआ लगान है इसके प्रति उत्तरदायी नहीं होगा। ये कौन? रमेश, जो बाद में आया। जो नया भूस्वामी है वो पुराना भूस्वामी का जो देनदारी है उसके प्रति उत्तरदायी नहीं होता है। तो आज हमने कहाँ से देख लिया? धारा नंबर 43 से लेकर इक्यावन तक देख लिया। अब एक क्विक रिवीजन कर लेते हैं, क्या है। 43 में ये कहा गया कि अगर आ, सरकारी आप आ, सरकारी ये उपक्रमों को दे देते हैं तो आपका टैक्स नहीं लगेगा। 44 क्या कहता है? 44 में आपको अपने बारे में सब कुछ पता होना चाहिए। आपका भूमि का क्षेत्रफल, एरिया पता होना चाहिए, लगान पता होना चाहिए, भुगतान की किस्त पता होनी चाहिए, ये सारी चीज़ें पता होनी चाहिए। 45 क्या कहता है कि ये काउंटर है, मतलब इधर से अगर आपका जो कुछ अगर आप एग्रीमेंट बना रहे हैं तो वो दोनों तरफ काम करेगा, इधर भूस्वामी के लिए भी काम करेगा, इधर रैयत के लिए भी काम करेगा। 46 कहता है कि कैसे आप अपने इसको ट्रांसफ़र कर सकते हैं, ज़मीन को बेच सकते हैं। तो क बोलता है कि अगर आप एक थाना के अंतर्गत रहते हैं तभी एससी और एसटीज अपने ज़मीन को ट्रांसफ़र कर सकते हैं या बेच सकते हैं या विनिमय कर सकते हैं, ट्रेडिंग कर सकते हैं उस ज़मीन का। अगर ख में अगर एक डिस्ट्रिक्ट में रहते हैं तो यहाँ पर डीसी के परमिशन से आप क्या कर सकते हैं, उस ज़मीन को खरीद सकते हैं या फिर बेच सकते हैं। अगर रैयत को लगता है, किसी भी रैयत को एससी या एसटी या जनरल किसी भी रैयत को लगता है कि हम सरकार को दे देंगे, जैसे बैंक को दे देंगे, इसी तरह किसी भी दे देंगे, आ, कोई भी चीज़ को दे सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। कोऑपरेटिव सोसाइटी को दे दीजिए, किसी को भी दे दीजिए तो आप दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और घा में बोला जाता है कि जनरल जो जाति हैं उनके लिए ऐसी कोई बाध्यता नहीं है। आप साथ साथ में ही बोलते चलिए। उसके बाद आपका धारा नंबर सैंतालीस, धारा नंबर सैंतालीस है। धारा नंबर सैंतालीस में कहा गया है कि कोर्ट ऐसा कुछ नहीं कर सकती है, कोई आदेश नहीं पारित कर सकती है जिससे कोई ऐसा दबाव बने कि उसकी जो ज़मीन है रैयत की, उसकी जोत जो है उसको बेचने का ज़रूरत पड़े। अड़तालीस ये कहता है कि भूमिहारी के अंतरण पर प्रतिबंध लगाया गया है कि अगर 1869 के नियम के अनुसार, CNT act 1869 के नियम के अनुसार अगर कोई भूमिहारी ज़मीन जिसके हाथ में है तो वो उसको इधर से उधर नहीं कर सकता है।
49 कहता है कि भूमिहारी जमीन या भूमिहार जो व्यक्ति हैं, अगर उसके परिवार का कोई भी सदस्य अपना ज़मीन बेच सकता है, उसको स्थानांतरित कर सकता है। कौन? भूमिहारी खूंट का व्यक्ति। भूमिहार तो काफ़ी ऊपर हो गए, भूमिहार तो हेड हो गए थे, तो हेड के आप जानते हैं कि नेताओं के ऊपर भी प्रतिबंध नहीं रहता है, उसी तरह भूमिहारों के ऊपर भी प्रतिबंध नहीं था, अभी भी नहीं है। अगर धारा 46 और 47 के अंतर्गत कोई जमीन मालिक चाहे कि हम हमको थोड़ा सा अंतरण करना है, जमीन ले लेना है, अर्जित करना है और ज़मीन चाहिए हमको, इतना में पेट नहीं भर रहा है, तो वो डीसी का परमिशन से और ज़मीन ले सकता है। कि पुराना ज़मीन का जितना भी लगान है, जो पहले वाला जो मालिक है जिसका जो देनदारी है वो नए मालिक का देनदारी नहीं होगा। मतलब जो पुराना देनदारी है वो चुकाने के बाद ही ज़मीन का अंतरण होगा, अगर नहीं तो फिर ये ज़मीन का अंतरण इनवैलिड कर करार दे दिया जाएगा। तो हमने धारा 43 से शुरू करने के बाद 51 तक देखा। So thank you for watching this class. Keep learning and always stay motivated. Thank you.